Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, bigg Boss सीजन 15 के घर के अंदर खत्म हो चुका है तेजस्वी और करण कुंद्रा का रिश्ता। तेजस्वी से नहीं कर रहे हैं करण कुंद्रा बात, और ऐसे में सुबह उठते ही umar रियाज ने एक बड़ा काम करा। क्या हुआ है, चलिए हम आपको Telly Talkies पर बताते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं। bigg Boss सीजन 15 के घर के अंदर सुबह सुबह तेजस्वी प्रकाश और करण कुंद्रा उठते हैं, गाना बजता है, हवन करेंगे और ऐसे में दोनों की सुबह होती है। पर ये सुबह bigg Boss सीजन 15 के इतिहास की सबसे अलग सुबह थी, क्योंकि तेजस्वी और करण एक दूसरे से बात तक नहीं कर रहे हैं। जहां पर तेजस्वी होती हैं वहां से करण चले जाते हैं और जहां पर करण होते हैं वहां से तेजस्वी चली जाती है। यहां तक कि जब करण कुंद्रा सुबह चाय बना रहे थे उस समय तेजस्वी वहीं पर थी, पर करण ने तेजस्वी से चाय के लिए पूछा तक नहीं। जिसके बाद ये सारी चीजें umar रियाज देख रहे थे। umar रियाज बाहर ले जाकर तेजस्वी को गार्डन एरिया में बैठते हैं और उनको समझाने की कोशिश करते हैं कि किसी तरह से चीजों को बेटर किया जा सके, लेकिन तेजस्वी umar की बात मानने को तैयार ही नहीं है और करण भी तेजस्वी से अब बात करने को तैयार नहीं है। हम आपको बता दें, ये पहली बार हुआ है कि इनकी लड़ाई इतनी लंबी चली है। अदरवाइज इन दोनों के बीच में जब भी लड़ाई होती थी, दोनों में से कोई ना कोई सुलह कर लेता था और बात कर लेता था। तो क्या अब हम कह सकते हैं कि तेजन का रिश्ता खत्म हो गया है? आपका क्या कहना है और आपको क्या लगता है, क्या रश्मि और umar की वजह से ये रिश्ता खत्म हुआ है या तेजस्वी और करण की खुद की गलती है? हमें कमेंट्स में जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।